देश में जारी कोरोना वायरस के चलते केंद्र सरकार ने देशव्यापी लॉकडाउन लागू कर रखा है, जिसका चौथा चरण जारी है। वहीं शनिवार को सरकार ने लॉकडाउन के पांचवें चरण के लिए गाइडलाइन भी जारी कर दी है, जिसमें कंटेनमेंट जोन के बाहर चरणबद्ध तरीके से छूट दी गई है। ये गाइडलाइन 1 जून से 30 जून तक के लिए जारी की गई है। नई गाइडलाइन के तहत सरकार ने कर्फ्यू में राहत दी है। ऐसे में आवश्यक चीज़ों के लिए आने जाने पर प्रतिबंध रहेगा। हालांकि रात 9 बजे से सुबह 5 बजे तक नाइट कर्फ्यू जारी रहेगा। इससे पहले ये शाम 7 से सुबह 7 बजे तक लागू था। नई गाइडलाइन के तहत Lockdown 5 में मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, चर्च खोले जाएंगे, जबकि मॉल को चरणबद्ध तरीके से खोला जाएगा। वहीं जुलाई से स्कूल कॉलेज खोलने की भी अनुमति दी गई है। 8 जून से रेस्टोरेंट भी खुलेंगे, साथ ही मंदिर, होटल, रेस्टोरेंट को खोलने की अनुमति दी गई है। गृह मंत्रालय की ओर से जारी दिशा निर्देशों के तहत एक राज्य से दूसरे राज्य में आने जाने की पाबंदी को भी खत्म कर दिया गया है। ऐसे में लोग एक राज्य से दूसरे राज्य में बिना पास के आ जा सकेंगे। हालांकि इस दौरान सोशल डिस्टेंसिंग का पालन अनिवार्य होगा। ये भी जान लीजिए कि क्या बंद रहेगा और क्या खुलेगा। और 1 से 30 जून तक नियम लागू होंगे। पहले प्रतिबंधित की गई सभी गतिविधियां अब चरणबद्ध तरीके से कंटेनमेंट जोन के बाहर के क्षेत्रों में खोली जाएंगी। पहले चरण में धार्मिक स्थल, होटल, रेस्टोरेंट, शॉपिंग मॉल 8 जून 2020 से खोलने की अनुमति दी गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय इसके लिए एक एसओपी जारी करेगा। दूसरे चरण में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की इजाज़त के बाद स्कूल कॉलेज खोले जाएंगे। पूरे देश में सीमित संख्या में गतिविधियां प्रतिबंध रहेंगी। ये गतिविधियां हैं अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें, मेट्रो रेल का संचालन, cinema hall, gym, swimming pool, theatre, bar और ऑडिटोरियम, असेंबली हॉल। नई गाइडलाइन में राज्य सरकारों को और अधिक शक्तियां प्रदान की गई हैं। ऐसे में राज्य सरकारें तय कर सकेंगी कि राज्य में बसें और मेट्रो सेवा शुरू करनी है अथवा नहीं। निर्देशों में कहा गया है कि केंद्र सरकार नए प्रतिबंध हटा लिए हैं। निर्देशों में कहा गया है कि केंद्र सरकार ने नए प्रतिबंध हटा लिए हैं। हालांकि राज्य सरकारों को अपने स्तर पर पाबंदियां लगाने की छूट दी गई है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.